तो आपका नाम क्या बन गया देश और दुनिया में पल्टुआ वो पुर्मान सामने नहीं है इसका इसका कहना है कहना है बात सुनिए एक दौर था जब नितिश कुमार के दुलरुआ और खासम खास वेक्ति आर्सीपी सिंग हुआ करते थे और नितिश कुमार अगर कोई भी फैसला लेते थे तो आर्सीपी सिंग से पूछा करते थे और यहां तक आर्सीपी सिंग की पहुष थी कि जद्दिव में अगर कोई भी काम करना होता था तो बिना आर्सीपी के सिंग के इजाजत से कोई भी काम नहीं हो पाता था लेकिन कई महीनों से नितिसकुमार और रसीपी के राहे अलग हो गई ये वही रसीपी सिंग है जो नितिसकुमार को विकास पुरूस कहते थे सुसासन बाबू कहते थे लेकिन राजनीती संभवनाओ का खेल है कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि रसीपी सिंग और नितिसकु कुमार को पानी पी पी कर कही न कहीं निसाना साद रहें रसीपी सिंग के एक बयान आया और सीधे तोर पे कहा है कि अकेले अगर जद्धियु चुनाओ लड़ जाएगी तो कहीं न कहीं जीरो पे आउट हो जाएगी सनाटा यानी मतलब खाता भी नहीं खुल पाएगा और सीधे तोर पे आर्चिपी सिंग ने और एक बयान दे डाला है कि आने वाले दिनों में जद्धिव का बिला है आरजेडी में हो जाएगा यह तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे स जो आर्चिपी सिंग के खास आदमी है जितेंदर नीरजी है पहले जद्धिव से तालूक रखते थे इनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे के नितिश के अकेले होने के बाद लगा तार बिहार गूम रहे है आर्चिपी सिंग उसका कुछ असर मिल रहा है कि नह करेंगे जितेंदर नीरजी अगर और राजनीती सफर पर बात कर ली जाए तो जद्धू के लोग कहते हैं कि नितिश कुमार का नाम लेते लेते ही आर्चिपी सिंग नेता बन गया अब दोनों की रहें अलग है बिहार भले ही घूम रहे हैं आपको लगता है कि बिना निति से नितिश के कुछ कमाल कर पाएंगे आर्चिपी सिंग देखिए आपने इसके पहले जो अपना यह डिटेल्स दिया उसमें एक साथ आपने बहुत सारे सवाल किये हैं और अभी कर रहे हैं तो दो तिन सवाल आप जो कर रहे थे नितिश कुमार से जुड़ा हुआ आर्चि समझना यह जरूरी होगा कि आखिर आर्चिपी सिंग और नितिश कुमार अलग क्यों हुए आपने कहा कि दौर था जब तोर रहे हैं ने ऐसेस्ढ स्वाल किया हैं अब खाली चुकि पत्रकारों में आप कामरेट पत्रकार हो जानते हैं आपको भाई की तरह मानते भी हैं तो हम खाली यह चाहेंगे कि आप एक मिनिट सुनिए आपने जितने सवाल उठाए हैं मैं उसको करम बाइज आपको बताता हूं और आप इससे सहमत होंगे आपने कहा कि नितीज कुमार एक दौर था जब आर सीपी सिंग से राय सलाह किया करते थे और हर फैसले में आर सीपी सिंग के सहमती होती थी अब उनके रास्ते अलग हो गए आर सीपी सिंग अलग हो गए देखे दो बाते हैं समझने वाली है कि जब तक नितीज कुमार के साथ आर सीपी सिंग थे तो निश्चत रुप से हम लोग कहते हैं कि आर सीपी सिंग सिल्पकार थे पार्टी को सजाया पार्टी को कारजाले के कमरों से गाओं के बूत तक पहुंचाया, ये सब कुछ चला, पाटी को मजबूत की और सरकार को भी, जब पहले दोर में जब सरकार बनी थी, तो प्रिंस्पल सेक्रेटरी के रुप में रसीपी सिंग थे, और उसके बाद उन्होंने जो भिकास की पटका था, बिहार में लिखी गई, उसका उस पटकथा को लिखने वाला अगर कोई था, तो वो रसीपी सिंग थे, दूसरी बात हम संचेप में आपको बता रहे हैं, रसीपी सिंग जब नितीज कुमार के साथ थे, तो नितीज कुमार के लोग किस नाम से जानने लगे थे, सुसासन बाबु के नाम से, उनकी पहचान बनी, उसके पीछे अगर किसी की भूमका थी, तो वो भूमका आर्सीपी सिंगी थी, अब देख लीजे आप, जिन कारणों से भी, किन कारणों से हटे, ये भी आप जान लीजे, हटने का क्या कारण था, हटने का सीधा कारण था, कि नितीज कुमार जी अपने सिध अगा करना है, धोखा करना है, विश्वासगात करना है, और जब उन्होंने ये तै कर लिया, तो आर्सीपी सिंग की यही पहचान बिहार में उभरी है, कि आर्सीपी सिंग सिध्धानतों के साथ बन्वूती से खड़ा उंचे सिधाने वाले लोग है, दूसरी बात, ये कि बोट आपको जंता ने दिया था, एंडिये के साथ सरकार बनाने के लिए, और आपकी सरकार बनी भी, ये तो बाद की चीज थी, पहले पहले, ये प्रिस्ट भूमी, हम बता रहे हैं रहो हित आपको, ये प्रिस्ट भूमी बन गई थी, और ये अंदर अंदर, बाहर नहीं आया था, लेकिन आर्सीपी सिंग जैसे लोग जो उनके कैबिनेट के लोग हुआ करते थे, तो ये अंदर में चलने लगा था कि अब हमको एंडिये से अलग आटता है, इस बात को नहीं आप, सुनिए, सुनिए, आप अपने निता के बचाओं में भले ही बोले, लेकिन इस कुमार राष्टी है, अद्यच उनको बना है, लेकिन जिस परकार से जो अंदर का खेल, आर्सीपी सिंग खेल रहे थे, तमाम जो जद्यू के नेताओं का कहना, उसी का भूगतान जो है, आप आप सुनिए, ये जितने आरोप लगाएगा, ये सम्मन गड़ां थे, इनका को लेकिन वो हुआ कि अपनी कमी को छुपाने के लिए किसी दूसरे के उपर आरोप गढ़ देना, ये कह रहे हैं, आर्सीपी सिंग तोड़ रहे थे, आर्सीपी सिंग ये कर रहे थे, आर्सीपी सिंग वो कर रहे थे, ये सब आरोप लगाए गए, एक भी आरोप प्रमानित प्रमानित क्या हुआ प्रमानित क्या हुआ मार्केट में प्रमानित यह हुआ कि जनता ने जिस उमीद के साथ NDA के साथ मिल के सासन चलाने का आपको मत दिया था आपने जनता के उस विश्वास को धोखा दे दिया सच यह हुआ दूसरी बात सुन लिजे एक बात और छूट ग कि हम बीजेपी की नहीं बोल रहे हम लोग बताते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं 2020 में बिहार विदान सभा का चुना हुआ सुन लिजे पहले आप सुनिये ना 2020 में बीजेपी के साथ चुनाव लरे नितिश कुमार चुनाव जीते परदे के पीछे से चिराग पासवान को भीरा हैं जद्दिव का सीट कम आया बीजेपी लगा तार धोका देते रही आर्सीपी सिंग बीजेपी के साथ देखिए जब चुनाव में परिनाम ने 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 अरे जब दो सीट पर आपकी पाटी आ गई थी तो उसके लिए जिम्मेवार कौन था देखिए मुखमंत्री जी का दोहरा माप दंड हमेशा होता है अगर किसी चीज में अच्छा रिजल्ट आया परिनाम आया तो इसका क्रेडिट किसक सवालों पर आज भी खड़े हैं और वक्त ने इस चीज को प्रमानित कर दिया और सीपी सिंग ने अपने ने तृत को बिहार में प्रूफ कर दिया और यह साबित हो गया कि बीजेपी से हमारा कोई दूर दूर तक लेना को सवाले पैदा नहीं होता अगर रिस्ता होता तो चुनाओ में बीजेपी चुनाओ लड़ रही थी हम नहीं जाते हैं उसके प्रचार में लोग गये थे तो बाद में जैवे करिए ने बाद जब हमारे देखे हम कहां जाएंगे मैं आपको यह दूसरा सवाल है अभी तो हम बिहार घूम रहे हैं और सुन लिजे ने तो आप प्रधान मंत्री का नहीं लगाई है अभी हम किसी दल में नहीं है एक चीश सुन लिजे हम अभी बिहार घूम रहे हैं कार्जकरताओं का फिडबेक ले रहे हैं और हम अपने रास्ते तैकरेंग लेकिन एक बात है कि हमारे जो रास्ते होंगे वो इस तरह के विश्वास गह लोगों के साथ चलने वाले रास्ते नहीं होगे बिहार के सवालों पर T जब उनकी सरकार बनी थी देश की आर्थिक स्थिति की पैदान पर था और आज की पैदान पर है अप उठागे वह लंबा हो जाएगा उन सवालों पर अभी नहीं जाना तो हम प्रभावी जरूर है, पूरा देश प्रभावी थे पूरी दुनिया प्रभावी थै। करते हुए अगर अप इस तरह के फैसले लेते हैं कि जिसके साथ speech हुआ जिसके खिला अगर आप उसके साथ जा के राजनीत करना चाहते हैं तो हम आपके फैसले के साथ नहीं है और टब तक लिया था इटा इनोंटें कि आभ इनको अलग रास्ता आप लोग के मून से उससे में बोली काहें नहीं निकला जब जब सुन लीजिए, हम मेरे कहने से चल रहें कि आप अभी तब उसको जप रहे हैं, माला, यह ऑन थे कि पाठी को तोड रहे थे, कौन सा पाठी को हम तोड रहे थे, राज सबा राज सबा जब नहीं भेजागी, तो अब तुटेगी आपकी जनाब पार्टि तो अब आपकी तुटने जा रही है और तुटने इसलिया जब राजसभा नहीं उनको बनायेगे अर सीपी सिंग सुल लिजिए सुल लीजए राजसभा जब उनको नहीं भेजा गया तो उस समय है उसके बाद वगावत की है RCP सिंग पहले न वगावत करना चाहिए था पहले न भूलना चाहिए था रोहित जी मुद्दे अब वहां नहीं है आप पत्रकार हैं पत्रकार हैं पत्रकार हैं, लोक तंत्र के चोधा अस्थंभ हैं अब आप सच के साथ आजाए ये सच के आप पीछे की जो बात बोल रहे हैं अब परीस्थितियों अभी सामने आ गई हैं मुखमंत्री जी सुन लिए बात हमारी मुखमंत्री जी खुद मुखमंत्री हैं अम मंच से मुखमंत्री बोल रहे हैं ते जस्वी जादो को देखिए मन की बात कैसे बाहर निकल रहा है दूसरी बात मुखमंत्री जी ने सरयाम रूप से कह दिया कि अब भाई हमको किसी के लि खराब कार्ज करता था आपने हमको पार्टी से बाहर निकाल दिया और भी लोग खराब थे आप आपके दल में जिस दल के आप सर्मान नेता हैं आपके दल में कोई एक आदमी भी नहीं है जिसके लिए आप काम कीजिए कोई एक आदमी नहीं है जिसको आप अपना उत्राधि कारी बनाएं तो जिस दल का सर्मान नेता एक मात्र नेता और अपना नेने सुना दिया कि हमको इसके लिए काम करना है तो आपके पटिया का जाल बजाने के लिए जदी वला लोग आपके साथ रहेगा तो पाटी में संतोस है मैं आपको बता रहा हूँ हम लोग बिहार में जा रहे हैं तो हम लोगों के लिए जो भीड खड़ी हो रही है कार्ज करताओं की तो यह कौन लोग हैं हमारा पाटी हमारी पाटी तो है नहीं यह जदियों के लोग हैं जो संगटन से जुड़े हुए लोग हैं और सब उदासी करते हैं आपकी एक बात समझे हम असमत इसलिए हैं राज सभा के लिए हम लोग इंतजार नहीं किये राज सभा नहीं भेज़े यह पार्टी का फैसला हो सकता है हम उसके बाद भी चुप थे हम आपके फैसले के साथ थे लेकिन आपको तो हटाना था ना आप कब हमको हटाए हैं जब आप फाइनल स्टेज में आ गये कि अब हमको महागटबंदन के साथ जाना है स्टेज फाइनल आ गया तब अब आपने देखा कि आप तो दूसरा तिक पतन नहीं होना चीह मुखवंत्री जी और क्या लगता है अब आप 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 कह रहे हैं आप बताइए कि जब आप जब आप आरजेडी में के नेताओं के लिए ही अब काम करना शुरू कर देंगे तो आपके पाठी गास्तित तो अब रहेगा कि जद्धि ने समान दिया तिन दो दो बार रासरवा भेज रहे थे रास्ति यह अध्यच बनाए वही जद्धि के पेट पे लात मारने लगता है अब देखे यह बाते हैं बातों का क्या इसका कोई इन आरोप का कोई तथ नहीं है रोहित लेकिन जो सच है वो सामने दिख रह और लोग तो डिप्रेसन में आ गया जी इन लोगों में जोगता नहीं थी इन लोगों में काफिलियत नहीं थी पहले पंद्रा में साथ में चुनाव लड़ते हैं महागडवंदन के नीचिसकुमार 17 में फिर बीजेपी में चले जाते हैं जाते हैं मती में मिल जाएंगे पन्द्रा में कहां थे अरश नीच हएंगे महाकटवंदन के साथ नहीं जाएगे अगर जिस आदमी से जिस नेता से अगर वो माल लीजे गरवण नहीं है इसलिए कि चुनाव अगर आप महागठ बंधन से मिल कर रहे हैं और जो परिणाम आ रहा है तो हम फिर वहाँ डिफर कर रहे हैं कि तो फिर आपको महागठ बंधन के साथ ही रहना था तो फिर क्या कहते हैं हम राजनीती छोड़ देंगे लेकिन अब महागठ बंधन के साथ पूना वापस ले अरे बाई तो मुखमंतरी जी आपकी पहचान क्या थी आपकी पहचान थी कि जो आप कहते हैं उख करते हैं आपकी पहचान थी कि आप जो है भ्रस्टाचार के खिलाप लड़ते हैं आपने सवाल उठाया था क्या महागठ बंधन को छोड़ने एक बात ध्यान में आगे सुन लीजिए आपने क्या सवाल उठाया था महागठ बंधन को छोड़ते समय आपने सवाल उठाया था कि तेजस्वी जादो पर जो आरोप लगे हैं तेजस्वी जादो जी सारुजान का करके उस पर सफाई दे अपनी और इसी को ग्राउंड बना कि आप उससे अलग हो गए मैं जंता भीहार की जंता की ओर से यह सवाल फिर से पुछना चाहता हूं आप पीछे की बात रोहित कर रहे हैं आप भी आप्षटाचार के सवालों पर सफाई देने का तो सब वही नहीं हमको सिर्फ सवाल बिहार की जनता ने मुख मंतरी के रूप में रशीपी सिंग जनता के दिलों में तो हैं और उन्होंने प्रमानित कर दिया है आज भी ना पाटी के रोही इसको इमंदारी से आप समिछा किजिए आप पत्रकार है आप देख लिजे सोशल मेडिया है रहे पैसा लेखे एक दिन चलता है यह लोग जो जा रहे हैं सब यह तो कुछ भी कह सकता है मुख मंतरी बनेगा आर्सीपी सिंग 25 में आप लोग बना रहा है तो नितिस कुमार विकास पुरूस हो जाते थे सुसासन बाबू हो जाते थे और नितिस कुमार 90 के दसक में जिस जंगल राज का हवाला देखे बिहार की सत्ता में पहुचे और 17 सालों से बिरजमान भी है नितिस कुमार का वो भी दौर देखने को मिला जब लालू यादब पेत हमलावर रहते थे जंता ने उन्हें सत्ता तक पहुचाने का काम किया 15 में फिर लालू के गोद में चले गए 17 में फिर बीजेपी में आ गए और 20 में भी बीजेपी के साथ ही चुनाव लड़े जंता ने जीताने का काम किया एक बार फिर तेजस्वी के पास चले गए तो सीधे तोर पे कहा जा सकता है कि नितिस कुमार हो तेजस्वी हो या रसिपी सिंगो सभी एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं रोहित नटानित पट्टा